सुप्रभात बच्चों, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक गुंजन हिंदी पाठमाला से सातवें अध्याय को पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ को आरंभ करने के पहले बच्चों, आप बताइए आप किसके साथ खेलते हैं? आप सभी का जवाब होगा आप अपने मित्र या फिर दोस्त के साथ खेलते हैं। तो आज हम एक कहानी पढ़ेंगे जिसमें डामन और पिथियस की अनोखी दोस्ती के विषय में बताया गया है। बच्चों, मित्रता अनमोल धन है। सच्चा मित्र मुसीबत में हमारा साथ नहीं छोड़ता, वह मुसीबत में भी हमारी मदद करता है, सही गलत की पहचान कराता है। यहाँ दो सच्चे मित्रों की कहानी है। उनकी सच्ची मित्रता देखकर अत्याचारी राजा का दिल भी बदल जाता है। तो चलिए इस कहानी को पढ़ना शुरू करते हैं। एक समय की बात है, दो मित्र थे। एक का नाम था पिथियस और दूसरे का नाम डामन। पिथियस जहाँ रहता था उस देश का राजा बड़ा अत्याचारी था। उसने कुछ दोष लगाकर पिथियस को कैद कर लिया और उसे फांसी की सजा सुना दी। फांसी देने से पहले पिथियस से पूछा गया, तुम्हारी अंतिम इच्छा क्या है? पिथियस ने कहा, मैं अपने परिवार से मिलना चाहता हूँ। राजा ने कहा, पिथियस के बदले कोई दूसरा आदमी जेल में रहने को तैयार हो तो पिथियस को कुछ दिनों की छुट्टी दे दी जाए। तो बच्चों, यहाँ पर पिथियस और डामन की मित्रता की कहानी के बारे में बताया गया है, जहाँ पर पिथियस जहाँ रहता था वहाँ का राजा बड़ा ही कठोर और अत्याचारी था। उसने पिथियस को कुछ दोष लगाकर जेल में कैद कर लिया था और उसकी अंतिम इच्छा पूछी गई थी। और अंतिम इच्छा पूछने के बाद पिथियस ने कहा कि वह अपने परिवार से मिलना चाहता है, पर इस पर भी राजा ने आपत्ति प्रकट की और कहा कि अगर वह अपनी परिवार से मिलना चाहता है तो उसके बदले किसी को जेल में आकर रहना होगा और तभी वह अपने परिवार से मिल पाएगा। तो क्या यह संभव है? इस कहानी के आगे के अंश में हम जानेंगे। तो आप आज पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।